नमस्ते, मैं हूँ संजय शर्मा और दिल्ली के दिल की बात आपसे करने के लिए मैं हाजिर हूँ। आज हम बात कर रहे हैं, एक तो बजट की बात हुई, दूसरी चुनावी बात हुई। इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा लोगों के बीच चर्चा और उत्सुकता का विषय है वो ये है कि Nirbhaya कांड के दोषियों को, उसके हत्यारों को फांसी कब मिलेगी, क्यों देरी हो रही है इसमें। तो इसी पर हम आपसे 10 टॉपिक पर बात करेंगे। आखिर वो कौन 10 कारण हैं जिसकी वजह से इस मामले में सज़ा मिलने में देरी हो रही है। आप, मेरे मन में भी एक क्यूरियोसिटी है, आप सबके मन में भी एक क्यूरियोसिटी है, ये उत्सुकता है या ये उम्मीद है, सबको ये लगता है कि इनको अपने किए की सज़ा मिले तभी Nirbhaya और इस जैसे कई और मामलों में इंसाफ की एक नई शुरुआत हो। फास्ट ट्रैक कोर्ट ने इस मामले को 9 महीने से पहले ही निपटा दिया, लेकिन उसके बाद ये मामला ऐसे सियासी चक्करों में फंसा कि 7 साल हो गए, सियासी और कानूनी इन चक्करों में फंसा कि 7 साल हो गए। अब सियासी मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अब दिल्ली के चुनाव के समय इस मामले को जिस तरह से उठाया जा रहा है, इस पर जिस तरह से चर्चा की जा रही है, ये सारे नेता जो अब ट्वीट कर रहे हैं, इस पर बयान दे रहे हैं, पिछले 7 साल तक चुप रहे। 5 साल में तो बिल्कुल ही चुप रहे और 2.5 साल में तो बिल्कुल इनके मुंह से आवाज़ ही नहीं निकली। जहां दिल्ली सरकार ये कह रही है कि अब देरी की बात करते हैं, छोड़िए दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार को, उस पर बाद में बात करेंगे। देरी की बात करते हैं। देरी में एक तो बड़ी वजह यह है कि हमारा कानून इतनी पेचीदगियों वाला है, उसको लेकर उसमें इतने सारे विकल्प दिए गए हैं, उन विकल्पों को लेकर भी देरी की एक बड़ी वजह यह है क्योंकि 1982 में सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था और उसके बाद 2014 में एक जजमेंट आया था। 2014 के जजमेंट में ये कहा गया है कि किसी भी सजा याफ्ता को जब उसको सजाए मौत मिल जाए तो उसके पास एक और विकल्प बढ़ा दिया गया और वो विकल्प था क्यूरेटिव पिटीशन का। इससे पहले क्यूरेटिव पिटीशन नहीं होते थे और जो, अम, पुनर्विचार याचिका होती थी, रिव्यू पिटीशन, ये अंदर ही कोर्ट चैम्बर में सुनता था। लेकिन उसी फैसले में ये कहा गया कि ओपन कोर्ट में सुनवाई होगी, 3 जजों की बेंच सुनेगी और आधे घंटे किसी भी दोषी को अपने आप को निर्दोष साबित करने के लिए वो क्या कह सकता है, फैसले में कहाँ खामियां हैं, उसके रिव्यू के लिए उन पॉइंटर्स पर वो आधे घंटे बहस कर सकता है।
रिव्यू पिटीशन खारिज होने की स्थिति में फिर उसको ये भी कहा गया कि इसमें पुनरीक्षण याचिका यानी उपचारात्मक याचिका भी होगी, उसको कहते हैं क्यूरेटिव पिटीशन, उसका भी प्रावधान आया। लेकिन इन सारी चीज़ों में जो खामी अब केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट के सामने लेकर पहुँची है वो ये कि इसमें एक कसर है, एक कमी रह गई। वो कमी ये है कि इसमें ये नहीं कहा गया कि इन याचिकाओं के बीच से, यानी एसएलपी खारिज हुई तो आपकी पुनर्विचार याचिका जिसको हम रिव्यू पिटीशन बोलते हैं, और रिव्यू पिटीशन खारिज हुई तो उपचारात्मक याचिका जिसको हम क्यूरेटिव पिटीशन बोलते हैं, और उसके ये सारे विकल्प, इनके बीच में समय कितना होगा, इसके बारे में कहीं कोई चर्चा नहीं है। और यही है, जब कानून या संविधान किसी विषय पर मौन होते हैं तो सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ वहां मुखर होती है और वो पीठ बताती है कि आखिर इसके इसका मतलब क्या है, उसे स्पष्ट करती है, साफ करती है और ये बताती है। केंद्र सरकार <coughs> माफ कीजिएगा, केंद्र सरकार यही याचिका लेकर गई कि आपने शत्रुघ्न चौहान मामले में जो फैसला दिया है उस फैसले में हमें लगता है कि ये कसर है और अगर आप इसको दुरुस्त कर दें तो बहुत सारे मामलों में जो बरसों लटके रहते हैं वो मामले समय से निपटा दिए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट में मामला लंबित है, इसमें पिटीशन, इसमें नोटिस गया है और इसमें तो साहब देरी की एक वजह तो ये है कि कानूनी और संविधान के प्रावधान ऐसे हैं जिसकी वजह से देरी हो रही है। लेकिन दूसरी वजह यह है कि दोषियों के दोषियों की ओर से लगातार एक साथ चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही हैं। चारों अभियुक्तों दोषियों की फाइलें एक साथ बढ़े, एक जगह साथ साथ जाएं, वो नहीं, एक पहले जाता है फिर दूसरा बाद में जाता है, तीसरा बाद में। एक और वजह है कि 1982 में एक जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का और उसमें यह कहा गया था कि अगर किसी मामले में तीन, चार, दो ऐसे अभियुक्त हैं जिनको दोषी मान लिया गया है, सजाए मौत दी गई है, तो उनको उनकी सजा पर अमल एक साथ होगा। क्योंकि एक केस आया था जिसमें उन्नीस सौ बयासी में जिसका जजमेंट आया, उस केस में यह था कि साहब तीन दोषी थे, एक की फांसी हो गई और दो की सजाए मौत को राष्ट्रपति जी ने उम्र कैद में तब्दील कर दिया। इस पर यह सवाल उठा कि जब एक ही अपराध तीनों लोगों ने किया, तीनों उसमें शामिल हैं, तो एक को सजाए मौत मिली, दो को जीवन दान मिला, तो ये तो अन्याय है उसके साथ जिसे फांसी हो गई। उसे अगर थोड़ी देर रुका, थोड़े दिन रुकाया जाता तो हो सकता है कि उसी की भी फांसी की सज़ा सजाए वो फिर दोबारा अपील करता कि इन दोनों को आपने जीवन दान दिया तो मुझे भी दिया जाए। हालांकि एक और पॉइंट है कि दूसरा, अभी हम देरी पर बात कर रहे हैं, हालांकि राष्ट्रपति के पास ये विशेषाधिकार, ये उनका विवेक का विवेकाधिकार होता है जिसमें वो तय करते हैं कोई ज़रूरी नहीं कि एक ही अपराध के तीन अपराधी हों, तो उसमें से एक को जीवन दान मिले तो सबको मिल जाए। उसमें राष्ट्रपति जी उसकी पृष्ठभूमि, सिचुएशन क्या है, वो सारी चीज़ें देखते हैं। अगर कोई सत्रह अठारह साल का लड़का है, उसके आगे पूरा जीवन पड़ा है, मान लीजिए उसके माँ बाप भी नहीं है, दादा दादी हैं, उनकी सेवा कौन करेगा, तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति जी उनको जीवन दान देते हैं। ये पूर्णतः इसमें कानून के नुक्तों का कोई लेना देना नहीं होता है, ये पूर्णतः राष्ट्रपति जी के विवेकाधिकार और मानवीय भावनाओं के आधार पर होता है। तो ऐसे में ये तो देरी का पक्ष हुआ, क्योंकि इतने सारे विकल्प हैं, क्यूरेटिव पिटीशन है, रिव्यू पिटीशन है, दया याचिका है, दया याचिका को भी चैलेंज करने का ये है, तो राष्ट्रपति के अधिकार को चैलेंज नहीं करते दोषी। इसमें अदालत को ये जाकर कहते हैं जी राष्ट्रपति जी के पास हमारे पूरे दस्तावेज पेश नहीं किए गए, हमारी बात वहां ढंग से रखी नहीं गई, इसीलिए राष्ट्रपति जी ने इसको खारिज कर दिया। हड़बड़ी में किया है सरकार ने और हड़बड़ी में सारा कुछ हो गया। तो इन नुक्तों को, प्रक्रिया को लेकर जाते हैं बेसिकली। दूसरा पॉइंट है कि इसमें लापरवाही किसकी है। अब दिल्ली सरकार केंद्र सरकार को कह रही है कि पुलिस हमारे हाथ में नहीं है, पुलिस ने कर दिया। मुख्यमंत्री ट्वीट कर रहे हैं, मामला सियासी होता जा रहा है। उन्होंने कहा कि ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है कि Nirbhaya के हत्यारों को सजा मिलने में बहुत देरी हो रही है और इससे ये कोई अच्छा लक्षण नहीं है। लेकिन पुलिस दिल्ली सरकार के हाथ में नहीं है। दूसरा पक्ष, हमारी बुद्धि ये कहती पुलिस नहीं है, जेल विभाग तो आपके अधिकार में है। जेल विभाग तो जाकर पटियाला हाउस कोर्ट को यह कह सकता था कि इनके खिलाफ कोई मामला लंबित नहीं है, ढाई साल हो गए हैं, इनको लटकाया जाए। जेल विभाग ने जाकर जब पटियाला हाउस कोर्ट में विशेष अदालत को यह बताया, तब जाकर ये वारंट जारी हुए और फिर इन लोगों ने याचिकाएं वाचिकाएं लगाना शुरू की और फिर ये लगा कि अब तो मौत सिर पर आ गई है, कैसे इसको टाला जाए। तो ये सारी चीजें। अब एक पॉइंट है कि अब क्या होगा। अब ये होगा कि अदालत ने, पटियाला हाउस कोर्ट ने शुक्रवार को जिस तरह से ये कह दिया कि अब हम अगले आदेश तक इनकी सजाए मौत पर अमल को हम टाल रहे हैं, स्थगित किया जाता है इसको। तो स्थगित करने का मतलब यह है कि अब ऐसा लगता है कि जब ये सारे कानूनी और संवैधानिक विकल्प आजमा लेंगे, उसके बाद ही मुझे लगता है कि अदालत इस पे नए नए वारंट, डेथ वारंट की घोषणा करेगी। और इसमें हो भी यही रहा है कि अभी आज तो एक और अक्षय ने याचिका दाखिल कर दी है राष्ट्रपति जी के पास, दया याचिका। पवन के पास अभी क्यूरेटिव पिटीशन के और दया याचिका के दोनों विकल्प अभी उसके पास मौजूद हैं, और बाकी मुकेश और विनय, इनके सारे विकल्प खत्म हो गए, राष्ट्रपति ने उसके दया याचिका भी खारिज कर दी है। अब ये वही जैसा मुकेश मामले में किया था वैसा ही एक बार फिर ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और ये बताएंगे और पटियाला हाउस कोर्ट जाकर कहेंगे हमारे तो सारे कागज ही नहीं रखे साहब, इन्होंने तो बड़ा हमारे साथ अन्याय कर दिया और प्रक्रिया फॉलो नहीं की। और अभियोजन पक्ष ये कहेगा कि हमने वो सारी चीज़ें, सारे दस्तावेज इनके हैं, वो सारे के सारे राष्ट्रपति जी के पास भेजे थे, हमने अपनी तरफ से कहीं कोई लोचा नहीं किया है। तो अब विकल्प ये है कि सिर्फ पवन के पास दो विकल्प रह गए हैं, बाकी के पास तीन, बाकी के पास एक के पास दया याचिका एक ने दाखिल कर दी है और दो के पास सारे विकल्प निकल गए हैं। अब कुछ पॉइंट ऐसे हैं जिसके बारे में हमने बात की कि राष्ट्रपति के पास जीवन दान के अधिकार जो संविधान देता है उनको, उसके आधार क्या हैं, तो उसमें वो मानवीय स्थिति और अपने विवेक विवेक से राष्ट्रपति जी फैसला करते हैं। इसमें कोई कानूनी नुक्ता, कोई कानूनी पहलू नहीं होता। ये पूरी तरह से संविधान के द्वारा प्रदत्त राष्ट्रपति जी के पद को विशेषाधिकार है। अब कई लोगों ने हमसे सवाल पूछे कि क्या राष्ट्रपति जी के दया दया याचिका खारिज करने के अधिकार को चुनौती दी जा सकती है? तो अधिकार को चुनौती नहीं दी जाती है, चुनौती दी जाती है प्रक्रिया को, जिसके बारे में हमने आपको बताया कि वो प्रक्रिया को चुनौती दी है इन्होंने और पटियाला हाउस कोर्ट ने उसे भी खारिज कर दिया है। तो वे बाकी में भी ये करेंगे ज़रूर, इससे बाज नहीं आएंगे। तो अब एक हमारे दर्शक ने सवाल किया था कि मुकदमों का और ये चैलेंज करने का चुनौतियाँ, मुकदमा दर मुकदमा, इस आदेश को चुनौती, उस आदेश को चुनौती, सिलसिला कब तक चलेगा? तो जब तक इनके विशेषाधिकार, जब तक इनके कानूनी अधिकार जिसमें ये क्यूरेटिव और ये दाखिल कर सकते हैं, रिव्यू और क्यूरेटिव, वहाँ तक और राष्ट्रपति जी के पास दया याचिका दाखिल करने तक वही अधिकार रहते हैं। इसके बाद बहुत करेंगे तो ये उसको चुनौती दे देंगे कि दया याचिका में प्रक्रिया फॉलो नहीं किया गया, लेकिन उसके बाद इनके विकल्प सीमित हो जाते हैं।
सर एक सवाल मेरा भी है।
हाँ,
सर मेरा सवाल ये है कि जब चारों को एक साथ फांसी दी जाएगी तो चारों की याचिकाएं एक साथ क्यों नहीं सुनी जाती हैं?
इसमें अधिकार को चैलेंज नहीं किया जाता क्योंकि किसी न किसी बहाने से इन्होंने आ, मामले को पेंडिंग करके रखा हुआ। एक के पास सारे दस्तावेज थे, उसने याचिकाएं लगा दी। दूसरे ने, दो लोगों ने तिहाड़ जेल प्रशासन को ये दस्तावेज देने को कहा कि आप ये दीजिए कि इन लोगों ने क्या क्या अच्छे काम किए थे और इनका क्या रिकॉर्ड रहा है जेल में, वो बताइए। तिहाड़ जेल प्रशासन ने इनके सारे नेगेटिव रिकॉर्ड ला के रख दिए। इन्होंने रिकॉर्ड मांगे, उन्होंने रिकॉर्ड दे दिए। फिर उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, वो सारे आपने नहीं दिए हैं, आपको वो कितने पेंटिंग बनाए, कितना हलवा बनाया, कितना क्या किया, कितना ये किया, कितना वो किया, वो सारे भी दीजिए। उसमें टाइम लगा, इस बीच में इन लोगों का निपटारा हो गया। तो ये अपनी तरफ से जहां फच्चर फंसा सकते हैं वहां इन्होंने फच्चर फंसाया कानूनी अधिकार के नाम पर। जैसे शांतिपूर्ण प्रदर्शन के नाम पर भी लोग फच्चर फंसाते हैं और कर देते हैं, प्रशासन कुछ नहीं कर पाता क्योंकि वो कहते हैं हम तो शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे हैं, हमने सड़क जाम कर दी है, हमारा अधिकार है, आप हमको रोक नहीं सकते, सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पर हम बैठेंगे, नोबडी स्टॉप अस, कोई नहीं रोक सकता हमें, संविधान हमें अधिकार देता है, हमें चाहिए आज़ादी। काय से आज़ादी? तो गरीबी से आज़ादी, अशिक्षा से आज़ादी, बेरोजगारी से आज़ादी। लेकिन जब आप माइंड रीड करेंगे तो पता नहीं कहाँ कहाँ की आज़ादी उसमें शामिल हो जाएंगी। खैर, ये अलग बात है। और ये भी हो सकता है कि किसी ने कोई पर्टिकुलर कोई चीज़ लगाई, जैसे एक दोषी ने ये लगाया कि वो साहब जुवेनाइल था घटना के समय, सुप्रीम कोर्ट ने उसकी रिव्यू पिटीशन भी खारिज कर दी। अब वो कह रहा है कि वो एक इसमें वो भी लगाएगा, क्यूरेटिव पिटीशन लगाएगा। क्यूरेटिव पिटीशन मुख्य याचिका के लिए नहीं, अपने जुवेनिटी को लेकर कि मैं उस समय जुवेनाइल था, मैं बालिग नहीं हुआ था, इसलिए मुझे भी वैसी ही छूट दी जाए जैसी छूट उस उस अपराधी को दी है जो इस इस घटना में सबसे ज्यादा जिसने दरिंदगी की। क्योंकि वो जुवेनाइल था, जे जे बोर्ड ने उसको मान लिया, हम उसका नाम नहीं ले सकते, लेकिन ये तो बता सकते हैं कि वो सबसे बड़ा, सबसे घिनौना दरिंदा था, लेकिन उसके पास एक शील्ड थी, एक कवच था कि वो जुवेनाइल है और वो बच गया। वो भी कुरकुरे खा रहा होगा और कॉफी पी रहा होगा आराम से बैठा हुआ, या कुछ और भी पी रहा होगा, कहा नहीं जा सकता, लेकिन हमारा कानून उसे बचा गया। अब साहब इसको सियासत को लेकर हमने बात की, जिस पर बीजेपी कह रही है कि दिल्ली सरकार ने देर की है, लापरवाही की है, और दिल्ली की सरकार कह रही है कि नहीं, ये तो केंद्र सरकार के, पुलिस केंद्र सरकार के हाथ में है सारा। लेकिन अब आखिरी मामला ये कि ये तमाम देरी के हथकंडे, विकल्प, कानून, संविधान, सियासत, ये तमाम चीज़ों के बाद वो सवाल यहीं खड़ा है कि कब होगी इनको फांसी। कानून के पंडितों से, जानकारों से, जिनके पास एक लंबा अनुभव रहा है, जो एक युग देखा है जिन्होंने कानून की किताबों के साथ साथ सैकड़ों मुकदमे देखे हैं इस तरह के, अदालतों के रुख देखे हैं, भांपे हैं, उनका ये कहना है कि कम से कम, खुद Nirbhaya के वकील कह रहे हैं कि कम से कम पचास दिन तो मान के चल रहे हैं हम कि वो लग जाएंगे इन सारी प्रक्रियाओं में, क्योंकि एक के बाद एक इन, ये अपने अपने विकल्प आजमाएंगे। अभी तक कोई टाइम फ्रेम नहीं है। केंद्र सरकार ने एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में लगाई है और उन्होंने बताया है कि साहब ये तमाम चीज़ों इसमें एक टाइम तो रखा जाए। अगर एसएलपी खारिज हुई है उसके बाद आप ये कर दीजिए कि सात दिन के अंदर आपको रिव्यू फाइल करना है। रिव्यू खारिज हो जाए तो सात दिन के अंदर आपको क्यूरेटिव फाइल करना है। क्यूरेटिव खारिज हो जाए तो सात दिन के अंदर आपको दया याचिका लगानी है। दया याचिका खारिज हो जाए तो सात दिन के अंदर इनको फांसी पे चढ़ाओ, इनकी सजा पे अमल करो, इनको खामखा की छूट देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये कहीं अपने आप को बेकसूर साबित नहीं कर पाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसमें अभी शत्रुघ्न चौहान को इस मामले में जो याचिका करता थे उसको उनको नोटिस जारी किया है, उनसे जवाब मांगा है, यानी ये मामला भी थोड़ा सा तो लटक ही गया है। फिलहाल अब ये कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है जिसमें उन्होंने ये अधिकार दोषियों को दिए हैं कि दोषी ऐसे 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 अपने बचाव के अधिकारों का इस्तेमाल कर सकता है। केंद्र सरकार का ये कहना है कि आ, ये पूरा का पूरा ये जो आपकी गाइडलाइन है, हमने इसके अध्ययन में पाया कि ये पूरी तरह से जो कन्विक्टेड है, जो सजा याफ्ता है, उसके अधिकारों की तो बात करता है, लेकिन समाज के हित की और जो पीड़ित पक्ष है उसके हित की बात नहीं करता। आप थोड़ा इसमें उसको भी शामिल कर लें तो बैलेंस हो जाएगा।
ये तो सिर्फ ऐसे जो आतंकवादियों को और जो लोग मारते हैं, जो लोग जिनको फांसी की सजा होनी उनके मानवाधिकार की बात करते हैं और उनके लिए मोमबत्तियां लेके कैंडल लाइट विजिल करते हैं, लेकिन जो मारा गया उसके लिए कोई बात नहीं करता। लोग ये कहते हैं कश्मीर में जो हो रहा है उसमें जो आतंकवादियों के साथ सलूक हो रहा है वो उनका मानवाधिकार है, लेकिन उन्होंने जिन लोगों को मारा उनके मानवाधिकार की बात कोई नहीं करता। जो सीआरपीएफ के कैंप पे, बीएसएफ के कैंप पे, सेना के कैंप पे जो लोग हमला करते हैं, जो हमारे फौजियों को, अम, शहीद करते हैं, जो हमारे फौजियों को म, की जान ले लेते हैं, उनके मानवाधिकार की बात करने वाले तो बहुत सारे हो जाते हैं। उनके रात को कोर्ट भी खुलवा लेते हैं वो लोग, मोमबत्तियां लेकर चलते हैं, हमेशा मोमबत्तियां तैयार रहती हैं। लेकिन जो फौजी मारे गए हैं उनके लिए कहते हैं वो तो उनकी ड्यूटी थी। वो लोग ये भी कह सकते हैं कि जो आतंकवादियों की गोलियों से हलाक हुए वो तो जीना मरना तो ऊपर वाले के हाथ में होता है, वो क्या। तो ये तमाम विसंगतियां हैं, हमारे कानून में भी विसंगतियां हैं और प्रक्रिया में भी खामियां हैं, उसको दुरुस्त करने के लिए अब, लेकिन फिलहाल ये तो है कि मुझे लग रहा है कि या तो फरवरी में चांसेस कम लग रहे हैं, फरवरी में फांसी या मार्च में मौत। यहाँ तक मुझे लग रहा है कि तब तक मार्च आखिर आते आते तक ये इनकी सज़ा पर अमल हो सकता है और इसके बहुत सारे चांसेस लग रहे हैं। और बाकी तो जो हमारी कानूनी प्रक्रिया है, ऐसा पेंच है, ऐसी जलेबी बनाते हैं लोग कि पता ही नहीं चलता कि रस किधर से आ रहा है और किधर से निकल रहा है। फिलहाल आज के लिए इतना ही। इसमें आगे जैसे ही डेवलपमेंट होगा, रविवार को भी सुनवाई है, आज भी, अ, सुनवाई है इसकी 3 बजे से, और उसके बाद क्या होता है तो उसके बाद फिर हम आगे भी आपको बताते चलेंगे। नमस्ते।